दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने चेहरे के Pigmentation से? दोस्तों, अगर हमारा चेहरा साफ़ सुथरा है, कोई भी दाग धब्बा नहीं है, तो हमारे चेहरे पर चार चांद लग जाते हैं। यानी कि जब हम तैयार होते हैं तो चेहरे पर चार चांद लग जाते हैं। तो उसी चेहरे को चार चांद लगाने के लिए आप लोग महंगे महंगे ट्रीटमेंट, महंगे महंगे सामग्री खरीदते हैं अपने चेहरे पर लगाने के लिए। ये क्रीम, वो ट्रीटमेंट महंगी महंगी आप इस्तेमाल करते हो, उससे होता क्या है कि थोड़े दिन के लिए तो आप सही हो जाते हो, लेकिन फिर आपका चेहरा डल पड़ जाता है। तो आ, अगर आपको Pigmentation प्रॉब्लम है, चेहरे पर दाग धब्बे हो गए हैं, तो आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए। इसके लिए क्या करना है, आपको लेना है एक आलू। आलू में भरपूर मात्रा में स्टार्च होता है और यही स्टार्च हमारे चेहरे की रंगत को निखारता है, यानी कि Melasma को ख़त्म करता है। तो आपको क्या करना है, एक चम्मच आपको आलू का रस निकाल लेना है और उसके बाद में आपको इसमें डालना है क्या, दूध। दूध आपके पास में अगर कच्चा है, रॉ मिल्क, तो रॉ मिल्क ले लीजिए, नहीं है तो जो आपके घर में दूध गर्म करके ठंडा करके ले लें, ठीक है। जो गर्म अगर हो चुका है तो उसे ठंडा करके ले लेना फुल क्रीम से, ठीक है। ऐसा नहीं है कि दूध ले लें, क्रीम भी लें उसके साथ में, यानी कि मलाई भी डालें थोड़ा। तो एक चम्मच आपको इसमें डालना है दूध। दूध दोस्तों क्या करता है, हमारी चेहरे की रंगत को निखारता है, हमारी स्किन को खूबसूरत गोरा बनाता है, सॉफ्ट बनाता है। अब इसके बाद में इसमें हम डालेंगे एक चुटकी हल्दी पाउडर, जो कि हमारे स्किन को, हमारी त्वचा को निखारता है। हर तरीके के इन्फेक्शन से ये हमारी त्वचा को बचाए रखता है, ठीक है ना। अब इसके बाद में क्या करना है, सारी चीज़ों को मिक्स किया है। अब इसके बाद में हमें इसमें डालना है अगली सामग्री, वो है दोस्तों ये शहद, यानी कि हनी। तो शहद हम करीबन इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। आप जब इस नुस्खे का इस्तेमाल करोगे अपने चेहरे पर, या आप अपने इसे हाथ में, पैर में, कहीं पर भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इसके बाद में यहाँ पे हम डालेंगे एक विटामिन ई का ऑयल, यानी कि एक विटामिन ई का कैप्सूल। अगर नहीं है तो इसकी जगह पर आप नारियल का तेल डाल सकते हो। अब आपको इसके बाद में क्या करना है, इसके बाद में हमें इसमें डालना है एलोवेरा जेल। आपके पास में जो भी एलोवेरा जेल हो वो आप डाल सकते हैं। मार्केट वाला है तो मार्केट वाला डाल दें, घर वाला है यानी कि अगर आपके पास ताज़ा प्लांट है तो उसमें से आप पल्प निकाल सकते हो। एलोवेरा डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करिए। आपको तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये बिल्कुल क्रीमी फॉर्म में ना आ जाए। दोस्तों एक आपसे रिक्वेस्ट है, आप आए हैं Beauty tips Namrata चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि जो मेरी नई वीडियो आएगी आप उसको देख सकेंगे, उसको सूचना मिल सकेगी, उसकी सूचना आपको मिल सकेगी। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। और आप मुझे कमेंट करके बताइए किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, क्या तकलीफ़ है, तो मैं आपके लिए वीडियो अपलोड करूँगी। तो ये देख सकते हैं सारी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। अब ये आपका शुद्ध और देसी दाग धब्बों को हटाने वाला नुस्खा बन चुका है। ये नुस्खा 100% वर्क करेगा। आपकी त्वचा से Pigmentation, चाहे फिर आपके दाग धब्बे, चाहे फिर आपके झाइयाँ, पिंपल्स या पिंपल्स के दाग धब्बे, कोई भी प्रॉब्लम है जड़ से ख़त्म करेगा, क्योंकि इसमें हमने बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया है। अब इसके बाद में आपको इसे लगाना कैसे है, आप इसे बनाइए और आप लगाइए। आप देखना, आपको जैसे ही आप इसको लगाओगे एक बार में ही आपको अपने चेहरे पर फ़र्क नज़र आएगा। अगर आपको डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है तो वो भी सही हो जाएगी। आपको क्या करना है, इस पेस्ट को लेना है, अपनी त्वचा पर लगाना है, चेहरे पर इस तरीके से। अगर आप अपने हाथ पैरों की स्किन को भी सॉफ्ट बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से आप लगाइए और लगा करके अच्छे से लगाइए, ये नहीं कि थोड़ा सा लगाएं, अच्छे से लगाइए और लगा करके अब आपको क्या करना है, मसाज करना है। आप इस तरीके से पूरे यानी कि चेहरे पर आप सर्कुलर मोशन में मसाज कर दीजिए आहिस्ता से, ऐसा नहीं बहुत जल्दी, धीरे धीरे मसाज कर दीजिए। और मसाज आपको लगभग पाँच मिनट करना है। अब ये देखिए, डार्क सर्कल के लिए आप अपनी आंखों में भी इस तरीके से गोलाई गोलाई में आप मसाज कर दीजिए। आपको पूरी अच्छी तरीके से मसाज करना है। मसाज करने से क्या होता है, ब्लड का संचार तेज होता है, जिससे कि हमारी त्वचा में जब ब्लड का संचार बढ़ेगा तो जिससे कि हमारी त्वचा पर निखार आएगा और जो ये आपका Pigmentation है ये भी आपका ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों सारी चीज़ें हमारी स्किन से अंदर से ही आती हैं। इसके साथ साथ आपको क्या करना है, ये तो हो गया आपका लगाने वाली चीज़। लगा करके मसाज करने के बाद में आप इसको छोड़ दीजिए करीबन एक घंटे के लिए, और उसके बाद में एक घंटे के लिए ज़रूर छोड़ना, ठीक है। आप चाहें तो इसे रात भर के लिए भी छोड़ सकते हैं, बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा। और उसके बाद में अगर आप रात में करें तो रात भर के लिए छोड़ सकते हैं, नहीं छोड़ सकते हैं तो आप एक घंटे इसे ज़रूर छोड़िएगा और उसके बाद सिंपल पानी से साफ़ कर लीजिए। बस इतना सा कर लेना, आपकी त्वचा इतनी सॉफ्ट हो जाएगी। लगातार इसका आप एक महीने तक प्रयोग करना अपने चेहरे पर, आप देखना एक भी दाग धब्बा नहीं रह जाएगा। मैं इस बात की गारंटी लेती हूँ, बिल्कुल दाग धब्बा एक भी नहीं रह जाएगा। दोस्तों ये जो हमारे चेहरे पर झाइयाँ यानी कि Pigmentation हो जाती है तो ये आयरन और विटामिन ए की कमी से होती हैं। तो आप ऐसे आहार का सेवन करिए, ऐसे आहार का सेवन करिए जिसमें विटामिन ए और आयरन की भरपूर मात्रा हो। साथ ही खट्टे फल जैसे कि संतरा, मौसमी, कीवी, नींबू, विटामिन सी त्वचा को खूबसूरत और दाग रहित बनाता है, यानी कि आपके त्वचा पर निखार लाएगा। फलों का रस पिए, हरी सब्जियां खाएं, पत्तेदार गाजर वगैरह खाएं, छिलके वाली दाल खाएं। आप देखना, यानी कि फाइबर वाली चीज़ें भी खाएं, आप देखना आपकी चेहरे की रंगत हमेशा खिली खिली रहेगी। तो ये तो हो गया लगाने वाली चीज़ें, और खाने वाली चीज़ें मैंने आपको बता दिया है। पोषक तत्वों से भरपूर आप चीज़ें खाएंगे तो आपकी त्वचा में कोई भी दाग धब्बा नहीं रहेगा।